विजय सिन्हा जी जो बोले हैं वो खुद कितना बड़ा जमींदार है, वो अपन जमीन नाप के बोले हैं। हमारे गरीब लोग जब अपने हक के लिए लड़ता है तो उसको अपराधी बोला जाता है, कुख्यात बोला जाता है। जिस आप Ashok Mahto की बात कर रहे हैं वह राष्ट्रीय जनता दल का उम्मीदवार होगा और मुस्तैदी के साथ मुंगेर से लड़ेगा। और यह
नमस्कार, मैं मनीष और आप देख रहे हैं Media Darshan. राष्ट्रीय जनता दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव ने अपने तमाम क्षेत्रों को, जो पहले चरण में चुनाव हैं, उन क्षेत्रों के कैंडिडेट के नाम अनाउंस कर दिए हैं, लेकिन कांग्रेस में नाराजगी देखने को मिल रही है। कल बिहार के उप मुख्यमंत्री विजय सिन्हा ने भी कहा है कि ये जमींदारी भाव दिख रहा है। इसी मुद्दे पे बात करेंगे आरजेडी के विधायक राम वृक्ष सदा जी से। राम वृक्ष जी, लालू जी तो जमींदारी भाव दिखा रहे हैं,
बहुत बहुत आपको धन्यवाद। अब विजय सिन्हा जी जो बोले हैं वो खुद कितना बड़ा जमींदार है, वो अपन जमीन नाप के बोले हैं हमारे आदरणीय बाबू लालू प्रसाद यादव जी पर। और सिन्हा जी तो सामंती भी हैं और जमींदार भी हैं और भाषा भी उनका सामंती वाला ही निकलता है। बिहार के उप मुख्यमंत्री हैं।
तो जमींदारी भाव कैसे नहीं दिख रहा है? अखिलेश सिंह जो कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष हैं, वो भी भागे भागे जा रहे हैं आपके ही राष्ट्रीय अध्यक्ष के पास, जो कि राष्ट्रीय पार्टी है कांग्रेस, फिर भी जा रहे हैं आरजेडी के पास, उनके कदमों में जा रहे हैं, तो जमींदारी भाव तो साफ दिख रही है।
कहीं कहीं कोई दिक्कत नहीं है। हम लोग सारे लोग गठबंधन के लोग हैं। कल हम लोगों का भी जरूरत पड़ता है तो कांग्रेस के पास आते हैं, कांग्रेस का ऑफिस जाते हैं। हम लोगों के नेता के भी जरूरत पड़ता है तो माननीय सोनिया गांधी और राहुल गांधी जी से मिलते हैं। इसमें कहीं कोई बात नहीं है। यह सब जो है एक हवा में तैरता हुआ न्यूज है। हम लोगों के गठबंधन अटूट है और कांग्रेस के तरफ से अभी तक कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है, कहीं कोई बात नहीं है। जहां तक पहला चरण का बात है, उन लोगों को जो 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 सीट इन लोगों ने जो मांगा है उसमें सीट उन लोगों का चिन्हित हो चुका है, किन सीटों पर कांग्रेस के लड़ाना है, किन सीटों पर वामदल को लड़ाना है और किन सीटों पर आरजेडी को लड़ाना है, ये तमाम चिन्हित हो चुका है। एक से दो दिन में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सारे चीज क्लियर कर दिया जाएगा।
पब्लिकली अनाउंस नहीं किया गया है, जनता जानना चाहती है, लोग जानना चाहते हैं कि आखिर इंडिया गठबंधन में सीट शेयरिंग पे बात आखिर क्यों नहीं बन रही है। जब लोग निकल रहे हैं तो पता चल रहा है कि अभय कुशवाहा को औरंगाबाद से लड़ा दिया जा रहा है, श्रवण कुमार कुशवाहा को आप नवादा से लड़ा दे रहे हैं, रीतलाल यादव को टिकट दे दे रहे हैं, लेकिन कांग्रेस का कुछ पता नहीं, भाकपा माले का कुछ पता नहीं, तो ये लोग सिर्फ मूकदर्शक बन के रह रहे हैं।
अभी अभी सिर्फ चार सीट पर चुनाव हो रहा है, पहला चरण का चुनाव, और बिहार में चालीस सीट है। और हम लोगों के नेता भी बोले हैं, वाम दल का तीन सीट मांग है, उसमें भी हम लोगों के नेता एडजस्ट कर रहे हैं और कांग्रेस का आठ नौ सीट मांग था वो भी एडजस्ट कर रहे हैं। अभी यह बात नहीं है कि बीस सीट में हम लोग तीस सीट बांट दिए हैं जिससे जो है मीडिया के लोगों को छटपटाहट है, वैसा भी बात नहीं है। अभी सारे टिकट हम लोगों को बचा हुआ है और कहीं से कोई दिक्कत नहीं है। रो, रो, राहुल गांधी और सोनिया गांधी से हमारे नेता आदरणीय बाबू लालू प्रसाद यादव जी को और बाबू तेजस्वी यादव जी को बातचीत होते रहता है। माले के और जो लेफ्ट के साथी हैं, तमाम लोगों से बात हुआ है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। जो सेकेंड लिस्ट निकलेगा उससे पहले गठबंधन क्लियर हो जाएगा।
फर्स्ट फेज के कैंडिडेट का नाम अनाउंस कर दिया गया है, आरजेडी के तरफ से ही सभी हैं। क्या लगता है कि समर्थन मिलेगा फिर कांग्रेस का भाकपा माले के, क्योंकि उनके समर्थक तो नाराज दिख रहे हैं।
आप आपको तो खुद पता होना चाहिए कि आरजेडी सबसे ज्यादा सीट पर लड़, लड़ रही है तो ज्यादा उम्मीदवार देगा ही, क्यों नहीं समर्थन करेगा? अगर हम सबसे ज्यादा सीट पर लड़ रहे हैं तो वह हमारा समर्थन नहीं करेगा और वह कम सीट पर लड़ेगा तो उसका नहीं करेंगे। गठबंधन का मतलब क्या हुआ? ऐसा कोई बात नहीं है, यह भ्रम फैलाने वाली बात है। हम लोगों के गठबंधन अटूट है और कहीं भी किसी नेता का कोई बयान नहीं आ रहा है। इसमें जो है सिर्फ मीडिया इस बात को हवा में चला रही है।
अखिलेश ही तो कुछ दिन पहले ही कहे थे कि 10 सीटों पर चुनाव 2019 में लड़े थे, इस बार ज्यादा सीटों का डिमांड रहेगा हमारा, लेकिन अब जानकारी मिल रहा है कि 10 से भी कम आप लोग दे रहे हैं।
अब अब का, कांग्रेस के वो प्रदेश अध्यक्ष हैं, उनका मांगना सीट कम है या फिर ज्यादा कम सीट की बात करना उनका अपना मुद्दा है, लेकिन जब भी कोई भी पार्टी का गठबंधन होता है उसमें राष्ट्रीय अध्यक्ष की बहुत बड़ी भूमिका होती है और हम लोगों के राष्ट्रीय अध्यक्ष और कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष इसमें बैठ के सारे चीज तय कर लिए।
क्या ऐसा नहीं है कि आपस में सहमति नहीं बन पा रहा है जिसके वजह से लालू प्रसाद यादव जो है अपना अपना कैंडिडेट उतारने में लगे हुए?
वैसा कोई बात नहीं है, हर जगह हम लोगों का सहमति बन चुका है, हर जगह सब कुछ हो चुका है और हम लोग गठबंधन के राय से ही उम्मीदवार उतार रहे हैं, वैसा कोई बात नहीं।
आखिरी सवाल मेरा, कुख्यात अपराधी Ashok Mahto को की शादी करवाई गई और लालू प्रसाद यादव से भी मुलाकात करवान करने के लिए वो गए, संभावना ये जताई जा रही है कि मुंगेर से ललन सिंह के खिलाफ उनकी पत्नी चुनाव लड़ेंगी, क्या कहेंगे आप?
गरीब लोग जब अपने हक के लिए लड़ता है तो उसको अपराधी बोला जाता है, कुख्यात बोला जाता है, और सामान्ती जब सारे आम गरीब को इज्जत, इज्जत लूटा जाता है तो उसको फैशन बोला जाता है। जिस आप Ashok Mahto की बात कर रहे हैं वह राष्ट्रीय जनता दल का उम्मीदवार होगा और मुस्तैदी के साथ मुंगेर से लड़ेगा। और यह कुख्यात शब्द जो निकाले हैं ना, सबसे पहले इसको आप खत्म कीजिए और वो कुख्यात देखिए आप बीजेपी में और जदयू में जाके वहां से कुख्यात खोज के तब यहाँ कुख्यात शब्द का इस्तेमाल कीजिए।
ये थे हमारे साथ आरजेडी के विधायक राम वृक्ष सदा, जिन्होंने सीधे तौर पे कहा कि हमारे इंडी गठबंधन में सब कुछ इंटैक्ट है, सभी लोग एकजुट हैं और आने वाले समय में हम लोग 40 के 40 सीटों पे चुनाव जीतेंगे। फिलहाल इस खबर में इतना ही, देखते रहे Media Darshan. धन्यवाद।